किसी भी छड़ चुंबक के चारों ओर आपको चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ खींचने के लिए एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट आता है, चार नंबर का आता है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। आइए कॉपी में बताऊंगा ताकि आप भी कॉपी में किस तरह से इसको रेखाओं को खींचेंगे वो अच्छे से जान पाएंगे। बोर्ड पर बताऊंगा, थोड़ा बहुत आपको डाउट रहेगा। चलिए तो कॉपी में लेके चलते हैं और अच्छे से समझते हैं किसी भी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को किस तरह से खींचेंगे।
जानते हैं जो हमारी चुंबक होती है ना, उसमें दो ध्रुव होते हैं। ये मैंने चित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे हम इसे। ये एन ध्रुव और एस ध्रुव, ठीक है। एन का मतलब होता है उत्तरी ध्रुव और एस का मतलब होता है दक्षिणी ध्रुव। आपको एक ही बात ध्यान रखना है विशेष, कि जो भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं आप बनाएं वो हमेशा एन ध्रुव से ही निकलेगी, ठीक है। कहाँ से निकलेगी? एन ध्रुव से निकलती है। जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो एन ध्रुव से निकलती है और जाती किसमें है? एस ध्रुव में जाती है, ठीक है। तो आप गौर से देखिए, यहाँ से मैंने एक चुंबकीय क्षेत्र रेखा निकाल रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने निकाली और ये कहाँ पर चली गई है देख लीजिए गौर से आप, ये चली गई आपकी एस ध्रुव में, यानी कि इसकी दिशा किस तरफ है? इस तरफ है, ठीक है। समझ गए बात को? ये इसी तरह नीचे की तरफ यदि हम निकालेंगे तो वो भी क्या निकलेगी देख लीजिए आप, ठीक है, ये भी इस तरह से निकल जाएगी। वो आप थोड़ा सा तरीके से गोल टाइप बनाना है, ठीक है भैया, मैं बता रहा हूँ, केवल आपको दर्शा रहा हूँ। इसी तरह से चाहे कितनी ही चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं आप प्रदर्शित कर सकते हैं। ये हो गया है, ये यहाँ पर है, ठीक है। इसी तरह एक और ले सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, तीन तीन ले लेना, ज़्यादा नहीं बनाना है आपको ये, ठीक है। इन सब की दिशाएं कैसी है बता दीजिए, इस तरफ है। ये एन से निकल रही है और इसमें समाहित हो रही है, देखो गौर से, ये अंदर जा रही है, ये सही में आगे बात नहीं आई है। चलिए अब यदि और कुछ बनाना चाहे तो इस तरह से आप इस तरह से बाहर भी निकाल सकते हैं, ये ये ये। अब इनकी दिशा बता देना आप, न्यू जा रही है ये तो ये, ठीक है। और इस तरह इस तरह से ये और दर्शा देना ये, तो ये इसका मतलब क्या है, ये अंदर आ रही है, ठीक है। बस इतना सा काम करना, ज़्यादा कठिन नहीं है काम, ठीक है। आप तो अच्छी मेहनत करो, ठीक है। अब चित्र थोड़ा सफाई मेरे हाथ नहीं आई तो आप चित्र को यहाँ से देर देख लेना, ठीक है। इस तरह से आपको बनाना है, ये जानता है एरो बनाने की जरूरत नहीं, मैंने जो एरो लगाया ना तीर का निशान वैसे लगा देना, ठीक है। चलिए, तो ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं।